Unacademy. Let's crack it.
नमस्कार दोस्तों, रिसेंटली आप लोगों को याद होगा कि 7 अक्टूबर के दिन गाजा पट्टी से हमास करके एक ग्रुप के द्वारा इसराइल के ऊपर अटैक किया गया था और वो अभी तक का डेडलीस्ट अटैक था। लगभग 1100 इजरायली लोगों की इस अटैक के अंदर मृत्यु हुई थी, जिसके बाद दुनिया भर से लोग इसराइल के सपोर्ट में आए थे, खास रूप से अमेरिका जो हमेशा से इसराइल को सपोर्ट करता रहा है, उसने बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था। ग्लोबल लेवल की मीडिया को इसराइल के सपोर्ट में लाने का प्रयास उस समय पे अमेरिका द्वारा किया गया था। बट रिसेंटली क्या हुआ कि अभी इसराइल के द्वारा इन्हीं पैलेस्टीनियन लोगों के ऊपर काउंटर अटैक किया जा रहा है, जिसकी वजह से रिसेंट जो ऑफिशियल डाटा है वो कहता है कि लगभग 11,000 पैलेस्टीनियन लोगों की अभी तक मृत्यु हो चुकी है, जिसके अंदर सारे लोग हमास के नहीं है। क्योंकि अगर मैं पैलेस्टीनियन की बात करूं, पैलेस्टाइन के अंदर आपको गाजा पट्टी और वेस्ट बैंक दोनों देखने को मिलते हैं और इसकी टोटल आबादी 49.2 लाख पीपल्स है। वहीं टोटल मेंबरशिप इनमें से जो लोग हमास में ज्वाइन है वो केवल 20,000 से 25,000 लोग हैं, यानी कि केवल 0.4% आबादी हमास के अंदर जुड़ी हुई है जिसने उस समय पे इसराइल पे अटैक किया था। पर अभी इसराइल क्या कर रहा है, इसराइल जो काउंटर अटैक कर रहा है वो सारे पैलेस्टीनियन लोगों के ऊपर कर रहा है, जिसकी वजह से लगभग 11,000 पैलेस्टीनियन लोगों की मृत्यु हो चुकी है। और 11,000 पैलेस्टीनियन लोगों की मृत्यु की जब इमेजेस सामने आ रही हैं तो इनके अंदर कई सारे इनोसेंट लोग हैं, कई सारे छोटे बच्चे हैं जिनकी डेथ अभी होती हुई दिखाई दे रही है, जिसके कारण से जो पहले दया भावना इसराइल के सपोर्ट में थी अब वो इसराइल के अगेंस्ट में जाती हुई दिखाई दे रही है। अभी तक जो प्रो इजरायली मूवमेंट पूरे विश्व भर के अंदर देखने को मिल रहे थे, ज्यूज के अधिकारों की बात पूरे विश्व में देखने को मिल रही थी, अब वो चेंज होती हुई दिखाई दे रही है। रिसेंटली पूरे विश्व के अंदर प्रो पैलेस्टीनियन मूवमेंट उभर के आ रहे हैं, जो मांग कर रहे हैं कि इमीडिएटली गाजा पट्टी के अंदर सीज फायर होना चाहिए। इवन अमेरिका जो बहुत बड़ा सपोर्टर है इसराइल का, जिसने एक समय पर यूनेस्को को भी जोड़ दिया था, केवल इसलिए क्योंकि यूनेस्को ने उस समय पे पैलेस्टीन को ऑब्जर्वर स्टेटस दे दिया था, जो कि इसराइल की पॉलिसी के खिलाफ था। इसी कारण से इसराइल के सपोर्ट में आके अमेरिका ने यूनेस्को को छोड़ दिया था। वही अमेरिका में अभी रिसेंटली देखने को मिल रहा है कि लगातार प्रो पैलेस्टीनियन मूवमेंट जो है वो उभर के आ रहा है। इवन कई सारे डिप्लोमेट, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट को, प्रेसिडेंट को लेटर लिख रहे हैं इमीडिएट सीज फायरिंग को सपोर्ट करने का इसराइल के अंदर। हालांकि इसराइल सीज फायर के विरोध में है, इसराइल कह रहा है कि हमें पूरी तरीके से पैलेस्टीन के खिलाफ अटैक करना है, क्योंकि पैलेस्टीन ने हम लोगों के ऊपर बहुत ही डेडलीस्ट अटैक 7 अक्टूबर के दिन किया था, तो उसका बदला लेना है। जिसके कारण से अभी अमेरिका के अंदर और पूरे विश्व भर के अंदर जो स्टैंड है वो एंटी इजरायली स्टैंड क्रिएट होता हुआ दिखाई दे रहा है। ये किस तरीके से हो रहा है उसे मैं शुभेंद्र सिंह चौहान इस सेशन के अंदर चर्चा करूंगा, बट उसके पहले आप लोग मेरे साथ मेरे साथ टेन Telegram ग्रुप के ऊपर जुड़ सकते हो। मेरे क्लास की अपडेट, पीपीटी, पीडीएफ सब कुछ आपको यहाँ पे मिल जाती है। इसके अलावा दोस्तों अगर आप लोगों को UPSC CSE की तैयारी करना है तो आप लोग हमारे Unacademy के ऑफलाइन सेंटर के अंदर जा सकते हो, जहां पर आपको ऑफलाइन पढ़ाया जाएगा इंडिया के टॉप एजुकेटर द्वारा। दिल्ली और प्रयागराज के अंदर ऑफलाइन सेंटर खुल चुके हैं। दिल्ली के अंदर मुखर्जी नगर और राजेंद्र नगर के अंदर ऑफलाइन सेंटर खुले हुए हैं, आप वहां पर विजिट कर सकते हो। और अगर आप प्रयागराज के हो तो प्रयागराज के अंदर 15 दिसंबर से बैचेस शुरू होने वाली है। शुरुआत के जो 100 बच्चे हैं उनको 40% तक का डिस्काउंट दिया जाएगा। 30 नवंबर के पहले पहले आप एनरोल कर सकते हो। अगर आपको विजिट करना हमारे सेंटर पे तो नीचे मैंने एड्रेस दिया हुआ है, इस एड्रेस के ऊपर जाके आप विजिट कर सकते हो। चलिए दोस्तों, आप समझने का प्रयास करते हैं यहाँ पे हो क्या रहा है। रिसेंटली अमेरिका के अंदर एक प्रो इजरायली रैली निकाली गई, जहां पर लगभग 3 लाख लोग खड़े हुए थे इजराइल के सपोर्ट में। कई सारे भाषण आए, कई सारी बातें आई, जो मैं इस वीडियो के अंदर आपको बताना चाहता हूं।
We know we again are one fighting family. Family which is so strong, which is so, has so much love. And you know that there is only one outcome in this battle, our victory.
Now, whatever our different political beliefs and views are about what's happening overseas, you do not have to support all the policies of Israel to support and love and stand with all the people of Israel during a time of profound mourning. During a time of profound mourning. That's why I'm here.
Whilst our loved ones are held captive in Gaza and our soldiers are fighting for our beloved Israel, Jews all over the world are assaulted for being Jewish. The hatred, the lies, the brutality, the disgraceful outburst of ancient anti-Semitism are an embarrassment to all civilized people and nations.
ये जो रैली अभी मैंने आपको दिखाई, ये रैली यूनाइटेड स्टेट की अभी तक की सबसे बड़ी इजराइल के सपोर्ट में की गई रैली है। अब आप कहोगे कि इजराइल के सपोर्ट में अगर रैली निकाली गई है तो ये एंटी इजरायली स्टैंड अमेरिका का किस तरीके से दिखाता है। देखो, इजराइल के अंदर ये जो रैली निकाली गई, इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या था, उसे समझने का प्रयास करना। इजराइल के फेवर में जब अमेरिका के अंदर इतनी बड़ी रैली निकाली गई तो उसका एक मेन कारण था कि लोगों के जो नैरेटिव इजराइल से दूर शिफ्ट हो रहे हैं, उनके इमोशन को फिर से गैदर करना और इजराइल के सपोर्ट में लेके आना। इजराइल के सपोर्ट में लोगों को लाने की जरूरत इसलिए पड़ रही है क्योंकि कहीं ना कहीं स्टैंड जो है वो या तो एंटी इजरायली हो रहा है या फिर सीज फायर की तरफ देखने को मिल रहा है। इसे कुछ डाटा और कुछ फैक्ट के माध्यम से बताता हूं। रॉयटर्स के अंदर रिसेंटली एक आर्टिकल आया जिसके अंदर एक पूरा सर्वे किया गया, जिस सर्वे के अंदर यह पता लगा कि लोग जो है वो इजराइल को पूरी तरीके से सपोर्ट करने की बात नहीं कर रहे हैं अमेरिका में, बल्कि सीज फायर करने की बात कर रहे हैं। इवन अमेरिका के अंदर हर एक व्यक्ति इजराइल के सपोर्ट में कभी था भी नहीं। पहले 70% लोग इजराइल के सपोर्ट में थे और 30% लोग पैलेस्टीन के सपोर्ट में थे। अभी वो 30% लोग बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं, ये आंकड़ा बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है, जिसकी वजह से अमेरिका के अंदर रिसेंटली एक रिपोर्ट बताती है कि 400% एंटी सेमिटिक इंसिडेंट अमेरिका के अंदर देखने को मिले हैं। एंटी सेमिटिक इंसिडेंट क्या होते हैं? ये वो इंसिडेंट होते हैं जो ज्यूज लोगों के खिलाफ देखने को मिलते हैं। ऐसे इंसिडेंट जो क्रिएट होते हैं, जो होते इसलिए हैं क्योंकि लोगों के मन में कुछ प्रीजुडाइज है ज्यूज पीपल को लेके।
यानी कि ये ऐसे इंसिडेंट है जो ज्यूज लोगों के खिलाफ है। इसराइली एक कैसा देश है? ऑब्वियसली ज्यूज मेजोरिटी वाला, ऐसे लोग जो यहूदी फॉलो करते हैं उनके वाला। जब से Israel वॉर पे गया है उसके बाद से लगभग 400% ऐसे इंसिडेंट जो ज्यूज के खिलाफ प्रीजुडाइज के कारण होते हैं वो बढ़ते हुए दिखाई दिए और आने वाले समय में इस तरीके के इंसिडेंट और ज्यादा बढ़ते हुए दिखाई देंगे। इवन अमेरिका जो है उसकी स्टेट पॉलिसी है कि वो इसराइल को सपोर्ट करता है, पर अमेरिका के अंदर डेमोक्रेसी भी है, जिसके कारण से क्या होता है कि जब वियतनाम वॉर हुआ था अमेरिका के अंदर तो उस समय पे एक डिसेंट चैनल चलाया गया था। ऐसा क्यों किया गया था? देखो क्या होता है कि अलग-अलग डिप्लोमेट पूरे विश्व के अंदर अमेरिका के हैं जो ग्राउंड लेवल पे किसी भी कंट्री की सिचुएशन देखते हैं। और पॉलिसी कहां बनती है? व्हाइट हाउस के अंदर। पॉलिसी कहां बनती है? अमेरिका के कांग्रेस के अंदर, अमेरिका के एडमिनिस्ट्रेशन के द्वारा। मतलब टॉप के अंदर जो टेबल पे बैठे हुए लोग हैं वो पॉलिसी बनाते हैं, पर ग्राउंड लेवल पे इंप्लीमेंट करने वाले लोग जो हैं उनको शायद कुछ अलग रियलिटी दिख सकती है जो ऊपर टॉप में टेबल पे बैठे हुए लोगों को नहीं दिख रही है। ऐसी कंडीशन में अगर अमेरिका की पॉलिसी के अंदर कुछ भी गड़बड़ है तो डिप्लोमेट्स एनोनिमसली इस डिसेंट चैनल के माध्यम से लिख सकते हैं या फिर चेंजेस सजेस्ट कर सकते हैं स्टेट पॉलिसी के अंदर, और उनके द्वारा सजेस्ट किए गए changes directly secretary of state के पास में जाते हैं। रिसेंटली तीन अलग-अलग चैनल के माध्यम से इसराइल को पूरी तरीके से न सपोर्ट करने की बात अमेरिकन डिप्लोमेट्स द्वारा की गई। इतना ही नहीं, लगभग 500 से ज्यादा लोग जो 2020 के अंदर बाइडन को इलेक्शन के अंदर सपोर्ट किए थे उनके द्वारा लेटर लिखा गया जिसके अंदर प्रेसिडेंट को कहा गया कि अब इसराइल को सपोर्ट नहीं करो बल्कि इमीडिएटली सीज फायर कराओ गाजा के अंदर। इतना ही नहीं, लोगों के अंदर भी और इवन स्टेट डिपार्टमेंट के अंदर भी डिफ्रस्ट्रेशन देखने को मिल रहा है। मतलब केवल डिसेंट कॉमन लोगों में नहीं है बल्कि स्टेट पॉलिसी में, स्टेट डिपार्टमेंट में, डिप्लोमेट में और इवन व्हाइट हाउस के अंदर भी लोग जो हैं वो इसराइल को पूरी तरीके से सपोर्ट ना करते हुए सीज फायर को कहीं ना कहीं सपोर्ट करते हुए अब अमेरिका के अंदर देखने को मिल रहे हैं। और इन सारी चीजों को जब देखा, इतनी बहुमत पे देखा जा रहा है, तो ऐसी कंडीशन में ऑफिशियली जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट है उनका भी स्टेटमेंट आया है। उन्होंने अपने एक लेटर के अंदर लिखा है, I also know that some people in the department may disagree with the approaches we are taking or have views on what we can do better. We have organized forum in Washington to hear from you and urge managers and team to have candid discussion at post around world. Precisely so we can hear your feedback and ideas. I have asked our senior leadership to keep doing that. We are listening. What you share is informing our policy and our messages. इन्होंने क्लियरली कहा है कि इंटरनेशनल लेवल पे जितने भी डिप्लोमेट हैं, जितने भी समझदार लोग हैं, जितने भी ज्ञानवर्धक लोग हैं जो अमेरिका की तरफ से काम करते हैं, उनके साथ में हम लगातार डिस्कशन कर रहे हैं, उनके द्वारा कोई भी क्वेरी या कोई भी बात ऐसी उठाई जा रही है जो अमेरिका की पॉलिसी में चेंजेस सजेस्ट कर रही है, तो ऐसी कंडीशन में हम लोग उन्हें सुन रहे हैं। तो वो बात यहाँ पर देखने को मिल रही है। दोस्तों आज के लिए इतना ही रखते हैं। लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक करना, लेक्चर बहुत अच्छा लगा हो तो ऐसा टेन कमेंट करना। अमेरिका के अंदर थोड़ा थोड़ा स्टैंड जो है वो चेंज होता हुआ अभी दिखाई दे रहा है। ऑब्वियसली जो भी कंटेम्प्रेरी चीज़ें हम लोगों को देखने को मिलती हैं, जो इमेजेस, जो स्टोरीज हम लोग देखते हैं, सुनते हैं, उन चीज़ों से हम लोग इन्फ्लुएंस होते हैं और वही चीज़ अब अमेरिका में भी देखने को मिल रही है। दोस्तों आज के लिए तय, that's all from my side. जय हिंद, जय भारत।